दोस्तों, फ्रूट प्लांट, फलों के पेड़, जैसा कि आप सभी जानते हैं, फल मतलब जमीन। तो अब ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, समय चेंज हो गया है। जैसे पेट्रोल डीजल वाली गाड़ियां इलेक्ट्रिकल गाड़ियों में कन्वर्ट हो रही हैं, इसी तरह पेड़ पौधे ज़मीन की बजाय गमलों में फल देंगे, छत पे फल देंगे, बालकनी में फल देंगे आपके। तो इस तरह के पौधे भी हम बनाने लगे हैं, आने लगा है कि किसी की ये डिज़ायर ना रह जाए मन में, सिर्फ इच्छा होनी चाहिए और इच्छा पूरी करने की जिम्मेवारी हमारी हमारी तरफ से हर वो संभव प्रयास रहता है कि आपकी जो इच्छा है उसको हम इसी जीवन में पूरा कर दें और आप भी जीवन का आनंद ले सकें, अपने घर की उगी हुई जो सब्जियां हैं और फल खा सकें। तो देखिए, जैसे अब बरसाती मौसम शुरू हो गया है, हर तरह के फल को आप ज़मीन में लगाएं, गमले में लगाएं, ड्रम में लगाएं, बालकनी में लगाएं, छत पे लगाएं, कहीं भी लगा सकते हैं या पहाड़ों में लगा लें। तो ये टाइम ऐसा होता है, मॉइस्चर होता है एटमॉस्फेयर के अंदर, किसी प्लांट को कोई तकलीफ नहीं होती, जल्दी से सर्वाइव कर जाता है। जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगा, ये देखिए, जैसे बरसाती रूट जो है ये पौधों में बारिश का मॉइस्चर का महीना है, अभी इनमें से थैलियों में से देखिए नई रूट निकलनी शुरू हो गई है। तो ऐसे में पौधा का सर्वाइवल रेट जो है वो हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तो आज की सीरीज़ में मैं लेके आया हूँ आपके लिए Mulberry. Mulberry आपने सुना होगा, mulberry black, mulberry red, mulberry green. Mulberry शुद्ध हिंदी में बताएं तो शहतूत, शहतूत जो है उसका नाम Mulberry होता है। बहुत ही अच्छा फल होता है, रेयरली ही मिलता है आपको, क्योंकि बहुत ज़्यादा पेड़ रहे नहीं है इसके। तो मैं आपको ऐसा जो जो शौकीन है शहतूत के, Mulberry के, उन लोगों के लिए एक ऐसा पौधा लाया हूँ जो कि पौधा है ग्राफ्टेड। ये नीचे का जो पोर्शन होता है ये बीज से उगा हुआ होता है दोस्तों, और उसके ऊपर क्या किया जाता है छोटे में फल लेने के लिए, ये जो टहनी है यहाँ पे ग्राफ्ट कर दी जाती है, जोड़ दी जाती है फल आते हुए पौधे की। जिस पौधे में फल लग रहा है उसकी एक टहनी काट के इसके ऊपर जोड़ दिया जाता है। अब आपका क्वेश्चन होगा ऐसा क्यों, क्योंकि बहुत सारे लोगों के माइंड में ये रहता है कि ये हाइब्रिड है, ये ऐसा है, ये जेनेटिकली है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिंपल सा मेथड होता है, इसको ग्राफ्टिंग मेथड बोलते हैं। ये फलते हुए फल की टहनी ऊपर जोड़ दी जाती है और ये नीचे वाला जो है बीज से उगा होता है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं कर देते बीज वाले से? बीज वाला जो पौधा है आठ से दस साल का समय लेता है फल देने के लिए, मैच्योर होने के लिए। आज की इस भागती दुनिया में जहाँ पे चांद पे पहुँचने के लिए भी समय नहीं लगता है, तो ऐसे में फल का इंतज़ार दस साल कौन करने वाला है दोस्तों? कोई नहीं करेगा।
तो हमने यही देखा कि ग्राफ्टेड मेथड जो है बहुत बढ़िया है। आप इस सोलह इंची के अट्ठारह इंची के गमले में भी इस शहतूत में फल ले सकते हैं मात्र एक साल में। तो ये ग्राफ्टेड पौधा हमारे पास अवेलेबल है, आप ले सकते हैं। आपको कहीं आसपास मिलता है वहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन देख करके लें। अब मैं बता रहा था कि आखिर इसके ऊपर क्यों ग्राफ्ट किया जाता है। हमारे समाज में दो तीन तरह के लोग होते हैं। एक बुजुर्ग हैं, एक अधेड़ है, एक जवान है, नौजवान जिसको हम पच्चीस तीस साल का जवान कहते हैं, जो हमारे देश की इकोनॉमी को ऊपर में बूस्ट करने में काम करता है, मतलब मैन पावर जो है एक। और एक जो है वो टीनेजर है, एक बच्चा ही है अभी। तो ये जो जवान हमारा नौजवान तबका है वो काम जो है पूरी जोर शोर से करता है। तो ये जो पौधा लगाया और ये बीज से उगा, इसकी जड़ें चलेंगी, नया चलेगा, नया खून है, नया सब कुछ है, ये एनर्जी को खींच के पूरी ऊपर से पोस्ट करेगा। और ऊपर हमने ये लगा दिया, जो फल दे रहा था उस पौधे की टहनी लगा दी, वो क्या करेगा कि इसको पूरे फल को जल्दी से जल्दी, एनर्जी ज़्यादा मिलेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा फल छोटे पौधे में ही स्टार्ट हो जाएगा, साल के अंदर, छः महीने के अंदर स्टार्ट हो जाएगा। तो ये ग्राफ्टेड का मतलब होता है। अब हमें लगाना कैसे है, इसके फ़ायदे क्या हैं। फाइबर, विटामिन, मिनरल से भरपूर होता है ये शहतूत। शहतूत खाएंगे जो आपके डाइजेशन की प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल नहीं रहती। साथ ही साथ बहुत सारे विटामिन मिनरल हमें फाइबर मिलता है इससे, जो कि हमारे हार्ट को सही रखने के लिए भी काम में आता है। तो आइए हम इस औषधीय गुण वाले पौधे को और बहुत ही प्यारे मीठे सुगंधित पौधे के फल को कैसे प्राप्त कर सकते हैं अपने घर के गमले में, बालकनी में या छत पर। तो दोस्तों, किसी भी प्लांट का जो जीवन होता है वो मिट्टी मिट्टी कैसी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। मिट्टी अगर ख़राब है, एसिडिक है, पी एच लेवल ज़्यादा है तो पौधा चलता नहीं है, या फिर बहुत ही हार्ड है तो उसके रूट जो जैसे जैसे देख रहे हैं ये रूट डेवलपमेंट नहीं होगा, वहीं पे बॉन्ड होके रह जाएगा। ऐसे में इसको न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, प्लांट ऐसे का ऐसे। तो बात ये हो जाती है, जिंदा हूँ पर शर्मिंदा हूँ। कहने का मतलब जिंदा तो है लेकिन वो ग्रोथ नहीं दे रहा है, वो प्लांट जो है आपको फल नहीं दे रहा है, क्योंकि उसकी रूट फैली नहीं। और रूट जो है, हम अक्सर क्या करते हैं फ्रूट प्लांट में, इसको ज़मीन में भी लगा सकते हैं आप। हम अक्सर क्या करते हैं, फ्रूट प्लांट लगा होता है हमारा, ये दो फुट का दायरा खोदते हैं, चाहे वो बीस साल का प्लांट है या दो साल का प्लांट है, वहाँ पे खाद डालते हैं। लेकिन क्या होता है, प्लांट की हाइट के हिसाब से ये जो root give nutrition giving root है वो दूर चलती जाती है। यानी कहने का मतलब प्लांट अगर पाँच साल का है और उसका तीन फुट चार फुट में अगर उसकी ब्रांचेस फैली हुई हैं तो ये जो बारीक रूट देख रहे हैं वो वहाँ मिलेगा, ना कि उसकी जड़ में मिलेगा। जड़ में तो मोटी रूट होंगी जो उसको फॉर्मली होल्ड करने के लिए, यानी कि सीधा खड़ा रखने के लिए काम करती है। तो ये जो है ध्यान देने वाली बात है। अब मिट्टी की बात करते हैं हम। मिट्टी हमने नॉर्मल garden सॉइल लिया है, उसमें जैसे कि पौधा है तो उसको स्ट्रेंथ के लिए कैल्शियम आयरन की ज़रूरत होती है, जिंक फास्फोरस की। तो इसको हम इस गमले के हिसाब से चार मुट्ठी मिला लेंगे। देखिए दो, तीन, और ये चार मुट्ठी। ये साल में एक बार हम इस गमले में डाल देंगे हमारी Mulberry में। अब कहेंगे Mulberry में इसकी कैल्शियम की क्या ज़रूरत? Mulberry के जितने बीज होते हैं उसकी कोटिंग कैल्शियम की होती है, आपने देखा होगा। कोई भी बीज जैसे अनार के बीज हैं उसमें कैल्शियम कोटिंग होती है। तो कैल्शियम देंगे नहीं तो कहाँ से कैल्शियम आएगा। दूसरी बात, मुर्गी जो अंडे देने वाली होती है उसके फीड में thirty to thirty five percent जो है पत्थर पीस के मिलाया जाता है। क्यों? पत्थर उसको हजम हो जाता है और जो अंडे की कवरिंग है ऊपर की वो उस पत्थर से आती है। अगर उसको ना दिया जाए तो जेली के रूप में वो अंडा देना शुरू कर देगी। तो इसी तरह प्लांट्स को भी चाहिए होता है, लेकिन हम इस बात को समझते नहीं। हम चलते हैं पुराने ढर्रे पे, गोबर खाद और वर्मी कंपोस्ट। गोबर खाद आज से चालीस साल पहले बहुत बढ़िया था, क्योंकि पशु जो है वो चरने जाता था, तरह तरह की जड़ी बूटियां खाता था जिसमें calcium, iron, zinc, phosphorus, everything होता था। तो आज हमने इसमें मिला लिया ये। और दूसरी जो है ये हम न्यूट्रिशन के लिए दे रहे हैं, इसका हमारा लीफ कंपोस्ट, इसमें आप वर्मी कंपोस्ट, गोबर खाद कोई भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा देने की जरूरत नहीं है, दो कूप बहुत है। नीम खली हम इसलिए दे रहे हैं कि प्लांट को ज़्यादा फंगस ना लगे। दो मुट्ठी नीम खली डाल लें, इच्छा है तो डालें, नहीं तो मिट्टी सही है तो इसकी भी आवश्यकता आपको नहीं है, क्योंकि जो शहतूत का पौधा है वो एक हार्डी प्लांट होता है और उसमें इतनी ज़्यादा खास समस्याएं आती नहीं है। लेकिन फल लेने के लिए आपको न्यूट्रिशन जो चाहिए वो उसको देना पड़ेगा दोस्तों, तभी हम इसमें फ्रूट प्राप्त कर सकते हैं। तो ये देखिए, शहतूत के पौधे के लिए हम यूनिक सॉइल यानी कि सिंपल सा सॉइल, यूनिक कोई सॉइल नहीं है, सॉरी, सिंपल सॉइल, सिंपल मिट्टी जो है उसका इस्तेमाल हम करेंगे। मिला लिया हमने ताकि इसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले। अब इस पौधे को हम रख करके देखते हैं क्या ये पौधा सही है। थोड़ी सी गहराई और चाहिए इसको, बहुत ऊंचाई पे नहीं ले जाएंगे हम। ये देखिए इतनी गहराई I hope सही है। कभी भी लगाएं तो ग्राफ्टेड पोर्शन ऊपर रखें। अब हम इसको निकालने की कोशिश करते हैं कि हमारी थैली बच जाए ताकि किसी और जगह पे हम इसको इस्तेमाल कर लें, डिस्पोज ना करना पड़े। तो ये हमने निकाल लिया। इसकी जड़ें देखिए, अब जड़ें फुटाव कर रहा है, जगह जगह देख रहे हैं सफ़ेद। अब इसको हम रखेंगे और इसको रखने से पहले थोड़ा सा हम ये न्यूट्रिशन दे देंगे ताकि इनकी जड़ों को एकदम से खाना मिले और पंद्रह दिन में ये पौधा आपको लगे कि वाह भाई वाह क्या बात है। और इसी सीजन में जो आने वाला फरवरी है उसके अंदर इसके अंदर हमारी जो Mulberry है वो लग जाएगी, यानी कि शहतूत फल दे देगा। इस तरह से इसको ढकिए। जैविक खाद जो भी है आपको डालना है उसको मिट्टी से जरूर ढकना है दोस्तों, जरूर ढकना है। ये ढकने के बाद हम दो मुट्ठी और इसमें हम ये लिप कंपोस्ट की डाल देते हैं ताकि इसको न्यूट्रिशन की कमी ना रहे। बरसाती सीजन है, ऐसे में इसको न्यूट्रिशन की कमी ना रहेगी तो पौधा जो है फुल फ्लैश ग्रो करेगा। और आने वाले समय में और नहीं कुछ तो ज़्यादा की बात नहीं करता, ढाई सौ तीन सौ ग्राम शहतूत तो आपको पहले ही साल में मिल जाएगा। और इतना मिल जाए खाने के लिए तो इससे बढ़िया और क्या बात हो सकती है।
तो ये देखिए, ये हमने मिट्टी डाल दी कंप्लीट, और ऊपर से जगह जो है, जैसा कि मैं बताता रहता हूँ, हर गमले में एक से डेढ़ इंची जगह ही छोड़नी है दोस्तों, ताकि ज़्यादा पानी ना जाए। ज़्यादा पानी किसी भी पौधे को नुकसान करता है। अगर हम भी बहुत ज़्यादा पानी पी लें, या सपोज़ करिए पानी हमारी ज़िंदगी है, लेकिन पानी में डूब के हमारी ज़िंदगी समाप्त हो जाती है। अब हम इसमें दो लीटर पानी डाल देंगे, जो कि पूरे में घूम जाएगा और वेल ड्रेन सॉइल का मतलब आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि विद इन अ मिनट ये पानी इस गमले के अंदर सीप करने वाला है। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने घर में Mulberry या शहतूत का पौधा लगा सकते हैं और उसका स्वाद, ऑर्गेनिक Mulberry का स्वाद ले सकते हैं। पौधा प्राप्त करने के लिए हमारे दिए गए WhatsApp number triple nine six nine two eight five one seven पे WhatsApp करिए Mulberry प्लांट। दूसरा, ये फर्टिलाइज़र आपके पास है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो ये भी हम ऑल ओवर इंडिया सप्लाई कर देते हैं। हमारा चैनल है Sameer Singh Garden, उसको सब्सक्राइब कर लें। इस तरह की नई नई वीडियो आपको मिलती रहेगी, सेहत से संबंधी भी, प्लांट से संबंधित भी और फूलों से संबंधित भी। तो दोस्तों ज़रूर कर लें। धन्यवाद।